हेलो नमस्कार। तो रीमेक वुड के अंदर शहजादा और सेल्फी के बाद आ गई है एक और रीमेक, और इस रीमेक का नाम है भोला, जो कि तमिल फिल्म कैथी का हिंदी वर्जन है। तमिल फिल्म कैथी अगर आपने देखी है तो आपको पता होगा पिक्चर क्या माइंड ब्लोइंग पिक्चर है, और कार्ती का एक्शन, उसकी एक्टिंग और फिल्म के डायरेक्टर लोकेश कनगराज, जिन्होंने कि कैथी को एलसीयू यानी कि लोकेश का जो यूनिवर्स है उसका हिस्सा बना दिया। कैथी पार्ट टू आने वाली है, लेकिन अगर आपने कैथी नहीं देखी तो आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूं, जो कि आपको शायद भोला के ट्रेलर में भी देखने को मिला होगा। और जैसा कि ट्रेलर बता रहा है कि कुछ पुलिस वाले सो कॉल्ड देशभक्त जो हैं वो बेहोश पड़े हैं, उन्हें सकुशल हॉस्पिटल वगैरह पहुंचाना है। अब यहाँ पर जो है ना वो रेस अगेंस्ट the time है, एक सर्वाइवल वाला ड्रामा भी है, साथ ही साथ यहाँ पर एक साथ कई सारी चीजें चल रही हैं। एक जो बच्ची है वो अपने पिता से मिलने के लिए बेकरार है, एक बाप जो है वो अपनी बच्ची से मिलना चाहता है, लेकिन पुलिस वालों की उसे मदद भी करनी है, और इन पुलिस वालों को मारने के लिए एक के बाद एक सौ शैतान आने वाले हैं। उन सौ शैतानों से टक्कर लेने के लिए खड़ा है एक चट्टान, और इस चट्टान का नाम है भोला। अब यह है इस पिक्चर की कहानी का एक छोटा सा ताना बाना। हालांकि जैसे मैंने बड़ी आसानी से बता दिया, कहानी इतनी आसानी से आगे बढ़ती है नहीं, कहानी बहुत जबरदस्त आपको एंगेज करके रखती है, पल पल ट्विस्ट आने लगते हैं, और एंड में जो एक्शन होता है, जैसे कि आपने फिल्म के ट्रेलर में देखा होगा जहां पर संजय मिश्रा जी कह रहे हैं कि यार पुलिस थाने को चंबल बना करके रख दिया है। एक्चुअली में आखिरी का जो सीन है ना कैथी पिक्चर का, वो माइंड ब्लोइंग पिक्चर है। मतलब सौ डेढ़ सौ विलन्स भरे पड़े रहते गुंडे, वो पुलिस थाने में घुसना चाहते हैं। एंड लास्ट में जब पुलिस थाने के अंदर कार्तिक पहुंच जाता है, बड़ी सी बंदूक लेकर कहता है धाए धाए धुम धुम धाए धाए धुम धुम। मतलब मैंने कैथी देख रखी है, एक नहीं कई बार देख रखी है। एंड जैसे ही ये बात अनाउंस हुई कि भैया कैथी का हिंदी वर्जन यानी हिंदी रीमेक बनने वाला है, और अजय देवगन न सिर्फ उस पिक्चर में लीड रोल प्ले करेंगे बल्कि इस फिल्म को वो डायरेक्ट भी करेंगे। As a director Ajay Devgn का ट्रैक रिकॉर्ड कोई बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन अजय देवगन का ट्रैक रिकॉर्ड जो है ना वो रीमेक में काफी अच्छा है, जहां एक के बाद एक रीमेक वुड में बैक टू बैक रीमेक फिल्में आई और वो औंधे मुंह गिर गई। ऐसे दौर में भी अजय देवगन दृश्यम टू लेकर के आते हैं और वो पिक्चर दो सौ करोड़ के ऊपर का कलेक्शन कर लेती है। दृश्यम टू हिट होगी इसके बारे में तो खैर मैंने भी अपना एक ओपिनियन दिया था, और उसका रीजन ये था क्योंकि हमारे इंडिया के अंदर जो थ्रिलिंग फिल्में होती हैं, सस्पेंस होता है, या फिर जैसी कहानी भोला की है ऐसी कहानियां साउथ के डायरेक्टर्स पिक करते हैं, वो फिल्म बनाते हैं, पिक्चर हिट हो जाती है, फिर हमारे बॉलीवुड वाले उसी पिक्चर का कट कॉपी पेस्ट कर देते हैं। लेकिन जैसे कि मैंने ऑलरेडी कहा कि अजय देवगन का track record as a director अच्छा हो ना हो, रीमेक फिल्म बनाने में अजय देवगन का ट्रैक रिकॉर्ड काफी अच्छा है। दृश्यम, दृश्यम टू और भोला, मुझे पता नहीं क्यों जब से मैंने भोला के कुछ टीजर देखे थे, कुछ अंश देखे थे, तभी से मुझे एक आभास जैसा होने लगा था कि भाई ये पिक्चर चल जाएगी। और इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि इसकी राइटिंग, क्या डायलॉग डिलीवरी है, क्या एक्शन है। और एक और चीज़ जो कि भोला को बाकी के रीमेक से अलग बनाती है, और वो चीज़ है कि यहाँ भोला के अंदर आपको एक से बढ़कर एक एक्टिंग के महारथी दिखाई देते हैं, चाहे वो विनीत कुमार जी हो, चाहे वो दीपक डोबरियाल हो, one of the finest actor, लेकिन one of the अंडर रेटेड एक्टर ऑल्सो। साथ ही साथ अजय देवगन और तब्बू तो खैर एक्टिंग के किंग और क्वीन हैं ही सही, साथ ही साथ यहाँ पर संजय मिश्रा भी देखने को मिल रहे हैं। और जैसे कि कहानी है कैथी की, मुझे लग रहा है कि ये जितने भी एक्टर्स हैं ना इस कहानी के लिए परफेक्ट हैं, क्योंकि ये नेचुरल एक्टर है। और जैसे कि आपने देखा था ना कुछ दिन पहले विक्रम वेदा, वहां पर ऋतिक रोशन किस एंगल से गैंगस्टर लग रहा था और कभी वो अवधि बोल रहा था, कभी बिहारी बोल रहा था, मतलब वहां पर रिसर्च की कमी थी। यहाँ पर है ये कहानी यूपी में बेस्ड, और जैसे कि ये ट्रेलर शुरू होता है कि लालगंज जाना है एंड अजय देवगन उर्फ भोला जो कि अभी अभी जेल से छूटा है, कैसे उसे पुलिस वालों की मदद करनी पड़ती है। और जो डायलॉग है आपने तो सुना ही सही, जहां अजय देवगन कहता है कि आजकल शक्ल देख करके चार्जशीट तय होती है, एंड तब्बू जो कि इंस्पेक्टर बनी है वो पलटवार करती है कि शक्ल नहीं अकड़ देख कर चार्जशीट तय होती है। वहीं विनीत कुमार जी का डायलॉग आता है, वहां पर वो कहते हैं कि वो खाकी के भूखे हैं, अब तक ग्यारह खाकी वालों को खा चुके हैं। एक टीजर और आया था विनीत कुमार जी का, जहां पर उनका डायलॉग था कि रक्त के भक्त हैं हम, बना दो इस थाने को शमशान। और अजय देवगन के डायलॉग तो है ही सही कि आज नहीं आज मौत महाकाल को चढ़ा के आया हूं। एक दो डायलॉग इस ट्रेलर के भी काफी माइंड ब्लोइंग है, जैसे कि एक एक्टर कहता है कि भैया शेरों के संविधान में समझौता नहीं होता, कहां से हो गए तुमको देखा नहीं। अजय देवगन क्या बोलता है, अगर साले देखा होता तो तुम देखने के लिए जिंदा नहीं बचते। मतलब ये डायलॉग तो खैर मैंने मेरे अंदाज में बोले, लेकिन अजय देवगन का डायलॉग डिलीवरी और उनका अंदाज कुछ अलग हटके है। अब इतने जबरदस्त डायलॉग लिखे हैं, इतने जबरदस्त सीन्स लिखे हैं, तो राइटिंग टीम की तारीफ तो होनी चाहिए। एंड साथ ही साथ जिस तरह से एक्शन हमें दिखाई दे रहा है, तो एक्शन जिन लोगों ने कोरियोग्राफ करा है वो टीम भी तारीफ की हकदार है। ऐसी एक नहीं कई सारी चीजें हैं जो ये देख करके मुझे एक आभास जैसा होने लगा है कि ये पिक्चर डेफिनेटली हिट हो जाएगी और क्या पता पब्लिक को ये पिक्चर बहुत ज़्यादा पसंद आ जाए, इतनी पसंद आए कि क्या पता निकट भविष्य में अजय देवगन जो है वो भोला का पार्ट टू लेकर के आ जाए, जैसे वो दृश्यम का पार्ट टू लेकर के आए थे। क्योंकि जैसे कि कैथी उसका पार्ट टू आने वाला है, तो क्या पता यहाँ पर भोला का भी पार्ट टू आ जाए। एक चीज़ और, जैसे यहाँ पर बार बार त्रिशूल, भगवान शंकर और एक टीजर में भगवत गीता को भी यहाँ पर इंपॉर्टेंस दिया गया है। तो ऐसे एक नहीं कई सारे कारण हैं जिन्हें अपने माइंड में रखकर ही मैं ये बात कर रहा हूँ कि ये भोला अच्छा खासा बिजनेस कर जाएगी। एंड जिस तरह का ट्रेलर है ना, वो ट्रेलर भी इस बात की तरफ इशारा कर रहा है कि ये पिक्चर ज़बरदस्त होने वाली है। साथ ही साथ जो विलेंस के नाम है ना, अश्वत्थामा, निठारी, मतलब जैसे कि ऑलरेडी मैंने कहा ना कि सनातन संस्कृति के कुछ पात्र या उनका नाम, या फिर बार बार भोले शंकर, वो सिर पर राख लगाना, या फिर मौत महाकाल को चढ़ा कर आया हूं, तो अजय देवगन ने ना हिंदू ऑडियंस को अच्छे से आकर्षित करने का पूरा इंतजाम कर लिया है। सनातन प्रेमी इस पिक्चर को देखने जरूर आए, इसका भर भर के इंतजाम कर लिया है अजय देवगन ने, और इसीलिए मैं बार बार बोल रहा हूं कि ये पिक्चर चल जाएगी। अब ये है मेरा रिएक्शन, ये है मेरा अनुमान, या ये है मेरा विश्लेषण ये भोला पिक्चर के बारे में, इसके ट्रेलर के बारे में। आपने अगर ये ट्रेलर देखा है तो आपको ये ट्रेलर कैसा लगा, आपका क्या रिएक्शन है भोला के ट्रेलर को देखकर, फर्स्ट इंप्रेशन क्या है, पहली बात आपके दिमाग में क्या है, क्या आपको लग रहा है ये पिक्चर अच्छा खासा कलेक्शन कर पाएगी या फिर पिक्चर फ्लॉप हो जाएगी जैसे सेल्फी और शहजादा जैसी फिल्में फ्लॉप हो गई? क्या है आपके अनुमान, क्या है आपके रिएक्शन, कमेंट अवश्य करें। आपने समय निकाला, वीडियो देखा, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.